अगर आपने अब तक मीडिया स्वराज यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए नमस्कार मैं लखनव से रामदत्रि पाथी पिछले कुछ हफ्तों से आलू और प्याज जैसे जरूरी सब्सक्राइब के दाम बढ़ गये हैं खुद्रा यानि फुटकर विक्रताओं का कहना है कि दाम बढ़ने का असली कारण मंडियों में आलू और प्याज जैसी सब्सक्राइब का ना आना है या कम आना है कि आज क्या हो चाली किल्व है और अलू अलू 40 उपाई किलो है कि यह क्या इधर कुछ मंगा हुआ है यह कब से करीब जो है कि तीन वैने से महिंगा है फेले कितना था कि पहले ती सुपाइक लो था प्याज हाँ और आलू जो है बीस का डेड़ज बिक्ता था अब यह जो है अब चाली सुपाइक किलो हो गई कोई-कोई 50 में भी बेंच रहे हैं कोई-कोई पचाब भी बेंच रहे हैं तो कुछ मंडी के लोग यह बताते हैं कि प्याज और आलू इसलिए नहीं आया चुंकि बारिस की वज़े से माल खराब हो गया लेकिन असली वज़े यह नहीं है चानकार लोग बताते हैं कि असली वज़े जमा खोरी है आपको याद होगा कि पिछले कुछ महीने पहले केंद्र सरकार ने आवश्यक वस्तु अधनियम में संशोधन करके सामान को जमा करने क की सीमा बढ़ा दी थी इसकी वज़े से अब व्यापारियों पर कोई अंकुष नहीं है वो चाहे जितना माल अपने भंडारण में रख सकते हैं जानकार लोगों का कहना है कि वास्तों में दाम बढ़ने का कारण जमाखोरी है उत्तरप्रदेश के कोल्ड स्टोरिजेद में आलू भरा पड़ा है लेकिन उसको ठीक से निकाला नहीं जा रहा इसी तरह महाराष्ट में भी प्याज गोदामों में भरी है लेकिन उसको बाजार में आने नहीं दिया जा रहा है जानकार लोगों का कहना है कि अगर आलू और प्याज जैसे जरूरी सबजियों के दाम सुनने के लिए शुक्रिया पसंद आया हो तो कृप्या लाइक करें और मित्रों से शेयर भी करें अपनी टिपणी लिखें और नेमित वीडियो अपडेट पाने के लिए मीडिया स्वराज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करें जय जगत